नमस्कार मैं हूँ आपके साथ अनुशकार आए और आप देख रहे हैं स्टार सेवें टीवी न्यूज आईए अब बढ़ते हैं आज की खास खबरों की और पेडिता ने पुलिस अदिक्षक जौनपूर एडिजी जौनवारा नसी के यहां लिखित शिकात देकर लगाई हुन्याए की गुहाद महिला के साथ हुई छेड़खानी पेडित ने ताना अधिक्ष के यहां दी तहरीर में सुनवाई होने पर पेडित पुलिस अदिक्षक जौनपूर एडिजी जौनवारा नसी के यहां लिखित शिकात देकर लगाई हुन्याए की गुहाद जौनपूर जुले के सुरेरित आनक श्रीतर अंतरगर जग्दीश पुर गाउं के एक महिला थाने पहुच कर शेड़ खाने का अरोफ लगाते हुए दिया तहरीर महिला ने बताया कि उसके घर के सामने बेर का पेड़ था दबंगो द्वारा काटा ज़ारा आता जिसमें पेड़ित महिला के पती और महिला के रोपने पर दबंगो द्वारा मारपीट की गई थी जिसकी तहरीर महिला के पती ने दी थी लेकिन कोई सुनवाए ना होने पर दिरांक सताय सक्टूबर को विपक्षी द्वारा फिर से महिला की घर में गुस कर मात्री की गई और महिला को बस्तरहीं करने की कोशिश की गई महिला का मंगल सुत्र भी चीलिया गया, महिला ने खाने पहांच गर तहरीर दे कर नयाय की गुहार लगाए परन्तु थाना देक्ष्र सुरेरी द्वारा मुकद्वानना लितने परमेला निकुले सुदिक्ष्रक एबं ADG जोन वारा नसी को लिखे प्रात्रा पत्र देकर नियाए की गवहाल लगाए स्टार सवें टीवी न्यूस की कवज अब दूगिरी की रिपोर्ट पेड कात रहे तो तो मारे हस्मण मना करने गए लोग धमकी देने लगे गाली कलोश करने लगे त्वाईस तरी को फिर अंदरशले आ equations फिर तेज तारी की सुबह और फिर पेड़े काटने लगे तो फिर फिर मना करने गए तो उसके बाद और लोग घर में घुशके मुझे मेरे पती को मानने पिटने लगे मेरी साड़ी खीची और मेरा गले का मंगा सुत्र नोच लिया पूजान पंकज पावन और अपने पुलिस में अर्जी दिये इस मामले को लेकर नहीं नहीं लिया गा तेज तारी को भी गये थे नहीं पर कोई सुनवाए नहीं दो घंटे में बैठी थी यसो साब आये ही नहीं और 26 को भी घटना हुई फिर मेरे पती गये थे फिर भी नहीं लिया गया हम लोग का दरखास तहां तहां गये अभी तक एसपी ऑफिस गये थे डी जी पी आईजी जों कि इधर गये थे और आईजी कि इधर गये थे तो कहीं भी क्या बोले आपको बोले कि यहीं चलो हो बस यहीं बोले कि क्रास केस हो जाएगा जाओ तुमारा काम हो जाएगा पर कहीं से हमारा काम नहीं हुआ इस अंक में फिलहाल इतना ही इसी तरह की खबरों को देखने के लिए हमारे चैनल स्टार सेवन टीवी न्यूस को सब्सक्राइब करें साथ ही इस वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूतें